So what's up guys, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप का इफेक्ट क्रिएट करने वाले हैं adobe after effects के अंदर। आपने कई बार ये वाला इफेक्ट गन्स फाइटिंग में देखा होगा और हम लोग इसे बोल सकते हैं bullet fire, bullet tracer etcetera. ठीक है, सो वीडियो को शुरू करते हैं। सो मैंने यहाँ पे वीडियो को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे करेंगे राइट क्लिक, न्यू सॉलिड, और मैं यहाँ पे इसे टाइप कर रहा हूँ वन। ठीक है, और इसके बाद मैं ओके प्रेस कर रहा हूँ। अब इतना करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली मैं यहाँ पे गया इफेक्ट में और यहाँ पे आपको मिलता है वीडियो को पायलट और यहाँ पे आपको क्लिक करना है saber Plugin के ऊपर। सो बेसिकली मैंने एक प्लगइन को इंस्टॉल कर रखा है, ये प्लगइन फ्री है, आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली मैंने यहाँ पे गया रेंडर सेटिंग और यहाँ पे आप इसे कर दो ट्रांसपेरेंट और इसके बाद इसका जो ब्लेंडिंग मोड है इसे आप कर दो ऐड। अगर आपको यहाँ पे ब्लेंडिंग मोड के ऑप्शंस नहीं मिलते हैं सो आप एफ फोर प्रेस करें, अदरवाइज यहाँ पे राइट क्लिक करें, कॉलम, और यहाँ पे आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली यहाँ पे गया और मैं यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से, इसका जो भी यहाँ पे कोर स्टार्ट पॉइंट है और यहाँ पे जो इसका कोर एंड पॉइंट है इसे मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ कुछ इस टाइप से, समथिंग लाइक this. Then मैंने क्या किया, सिंपली इसका जो भी यहाँ पे ग्लो का जो कलर है इसे मैं यहाँ पे चेंज कर रहा हूँ कुछ येलो टाइप में। आप यहाँ पे कोई भी कलर ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसके बाद मैं यहाँ पे गया सिंपली इसके ग्लो वाले ऑप्शंस में और मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ अराउंड ज़ीरो पॉइंट फोर। ठीक है, और यहाँ पे जो भी इसका कोर साइज़ है इसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अराउंड वन या वन पॉइंट फाइव। ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली यहाँ पे गया कस्टमाइज कोर के अंदर और यहाँ पे आपको ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे इसका स्टार्ट साइज़ है इसे आप कर दो टू हंड्रेड और यहाँ पे जो भी इसका एंड साइज़ है इसे आप कर दो अराउंड थर्टी या फोर्टी, लेट सपोज फोर्टी कर लेते हैं। ठीक है, सो आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। अगर आपको लगता है यहाँ पे इसका साइज़ बहुत छोटा हो गया है, इसका बेसिकली कोर साइज़, सो यहाँ पे जाके आप इसे इंक्रीज कर लेंगे कुछ इस टाइप से। ठीक है, अब इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको मिलता है ऑप्शन कोर सॉफ्टनेस। मैं यहाँ पे सिंपली इसे कर रहा हूँ around one, something like this. Otherwise आप इसको टू भी कर सकते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। ठीक है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसकी ग्लो इंटेंसिटी कर रहा हूँ अराउंड फोर्टी और इसको मैं हल्का सा आगे शिफ्ट कर लेता हूँ।
अब इतना करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इसे यहाँ पे कर रहा हूँ प्री कंपोज इस लेयर को। ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी बताऊंगा। सो राइट क्लिक करेंगे, प्री कंपोज सिंपली, और यहाँ पे इसे कर दो move all attribute into the new composition, और यहाँ पे इसे कर दो सिंपली कॉम्प वन, ओके प्रेस करेंगे। अब इसके बाद वापस से इसका ब्लेंडिंग मोड ऐड कर दो, अदरवाइज यहाँ पे आप क्लिक कर दो कोलैप्स ट्रांसफॉर्म टूल के ऊपर, या तो आप यहाँ से इसे कर दो ऐड, ठीक है। अब मैंने क्या किया, सिंपली यहाँ पे क्लिक किया रेक्टेंगल टूल के ऊपर, एंड then make sure आपके यहाँ पे लेयर सेलेक्ट होनी चाहिए कॉम्प वन, और यहाँ पे एक मास्क यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। नाउ सी, अब यहाँ पे प्रीकम्पोज करने का रीज़न यहाँ पे ये था, अगर मैं यहाँ पे इसे करता हूँ नन, सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका जो ग्लो का जो इफेक्ट है वो काफ़ी दूर तक जा रहा है। अगर आप यहाँ पे ग्लो की इंटेंसिटी को और बढ़ाएंगे सो आपको यहाँ पे चीज़ें क्लियर यहाँ पे देखने को मिलेगी। दैट इज़ द रीज़न मैंने यहाँ पे इसे प्रीकम्पोज किया और मैं यहाँ पे इसे मास्क यहाँ पे इसके ऊपर अप्लाई कर रहा हूँ, सो that जो भी इसका ग्लो का थ्रेशोल्ड है वो इस बॉक्स के अंदर है, मास्किंग वाले पार्ट के अंदर, ठीक है। अब वापस से इसे कर रहा हूँ ऐड, और इसके बाद आप इसके ऊपर अप्लाई कर दो some feather, something like this, और आप लोग इसका जो भी एक्सपेंशन है मास्क का अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा बड़ा कर सकते हो। नाउ सी, यहाँ पे आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ पी, पी फॉर पोजीशन, और यहाँ पे मैंने एक की लगा दी सिंपली, और मैंने यहाँ पे इसे कर दिया पीछे की ओर, समथिंग लाइक दिस। और इसके बाद मैं यहाँ पे कुछ फ्रेम आगे गया, लाइक तीन से चार फ्रेम, आप अपने अकॉर्डिंग इसे मैनेज कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से आगे शिफ्ट कर दिया, समथिंग लाइक दिस। शिफ्ट यहाँ पे मैंने प्रेस कर रखा है सो that यहाँ पे ये स्ट्रेट जाएगा कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो हमें यहाँ पे एक एनिमेशन यहाँ पे देखने को मिलेगी, समथिंग लाइक दिस। इसके बाद क्या करेंगे, दोनों यहाँ पे की फ्रेम्स को करेंगे सिलेक्ट, देन प्रेस करो F nine for easy ease, otherwise right click key frame assistant easy ease, ठीक है। इतना करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, इस लेयर को यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। और जैसे मान लो मैंने यहाँ पे की फ्रेम्स यहाँ पे लगा रखी है, सो इसके आगे जाके हम लोग इसे टू पार्ट में डिवाइड करेंगे। देन मेक श्योर यहाँ पे लेयर सेलेक्ट होनी चाहिए। इसके बाद जाएंगे एडिट और यहाँ पे इसे करेंगे स्प्लिट लेयर, ठीक है। और आगे वाले पार्ट को कर दो डिलीट और इसको यहाँ पे आगे कर लो कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसके यहाँ पे कर रहा हूँ डुप्लीकेट कॉपी कंट्रोल डी से, और इसको मैं थोड़ा आगे यहाँ पे शिफ्ट कर रहा हूँ। Again duplicate copy control D, ठीक है। यहाँ पे आपको इस टाइप से इसे अरेंज करना है। टाइमिंग्स आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर सकते हैं, कितना आपको पास रखना है, कितना आपको दूर रखना है। सो, एक इफेक्ट आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। और दूर कर लो इसको हल्का हल्का।
ठीक है। सो कुछ इस टाइप से हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, जैसे मान लो यहाँ पे इसे कर रहा हूँ मैं अगेन कॉपी कंट्रोल डी से और इसे मैं आगे लेके आ गया। ऐसा क्यों करा, जैसे मान लो अभी जो लाइन यहाँ पे आ रही है वो कुछ इस टाइप से यहाँ पे आ रही है। It means हमारे पास यहाँ पे सिंगल लाइन है। मैं यहाँ पे चाहता हूँ एक लाइन ऊपर भी आए लाइट की, सो इसीलिए मैंने यहाँ पे इसकी करी कॉपी। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे क्लिक किया इसके ऊपर, किसके ऊपर, पोजीशन के ऊपर, ठीक है। एंड then make sure आपको यहाँ पे स्टार्टिंग वाले की फ्रेम्स के ऊपर आना है। अभी मैं इसके ऊपर ही हूँ और इसे सिंपली आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप से ऊपर की साइड शिफ्ट करना है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि आपको यहाँ पे इसे थोड़ा पीछे शिफ्ट करना है, आप कुछ इस टाइप से कर सकते हैं। Now see something like this, और यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको लाइट देखने को मिलेगी। अब इसके बाद क्या करेंगे, अगेन यहाँ पे इसकी करेंगे डुप्लीकेट कॉपी कंट्रोल डी से और इसको आप यहाँ पे शिफ्ट कर दो कुछ इस टाइप से। अपने अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे इसे सेट कर सकते हैं, ठीक है। सो हमें यहाँ पे कुछ इस टाइप से यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब अगर आप चाहते हो कि आपको यहाँ पे एक लाइन नीचे भी लेके आनी है, सो क्या करेंगे, इसके यहाँ पे करेंगे कंट्रोल डी से डुप्लीकेट कॉपी और इसको आप आगे लेके आओ something like this. Again press करो पी, इसके फर्स्ट की फ्रेम के ऊपर आ जाओ, यहाँ पे क्लिक करो, किसके ऊपर, पोजीशन के ऊपर, इसे शिफ्ट करो, सॉरी यहाँ पे इसे शिफ्ट करो नीचे की साइड, समथिंग लाइक this, और इसे थोड़ा बहुत आगे पीछे कर सकते हैं आप लोग अपनी नीड के अकॉर्डिंग, ठीक है। और अगेन यहाँ पे इसकी करेंगे डुप्लीकेट कॉपी, कंट्रोल डी, आगे शिफ्ट कर लो अपने अकॉर्डिंग, कंट्रोल डी, ठीक है। अब जैसे मान लो अगर मैं किसी भी कॉम्प के अंदर जाता हूँ, जैसे मान लो मैं इसके अंदर गया और अगर मैं यहाँ पे कुछ भी चेंज करता हूँ, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे इसे कुछ इस टाइप से चेंज कर लिया, सो क्या होगा, यहाँ पे सभी कॉम्प के ऊपर चेंजेस हो जाएंगे। क्यों? Because हमने यहाँ पे इन सारी कॉम्प की डुप्लीकेट कॉपी की थी, ठीक है। सो यहाँ पे ये कुछ हमें इस टाइप से यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। कंट्रोल सेट कर लेते हैं। इसके बाद अगर आपको यहाँ पे करनी है कलर करेक्शन, तो यहाँ पे राइट क्लिक करें, न्यू एडजस्टमेंट लेयर, सिंपली यहाँ पे जाएंगे, जो भी इफेक्ट आपको अप्लाई करना है, लेट सपोज यहाँ पे टाइप करते हैं लुमेट्रिक कलर और इसको अप्लाई करते हैं इसके ऊपर, और जो भी आपको यहाँ पे प्रीसेट यूज़ करना है अपने अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे जाके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से यहाँ पे हमारा फाइनल आउटपुट रेडी हो चुका है। आप लोग इसे और भी इन्हेंस कर सकते हैं और टाइम देके। सो आज की वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही था। I hope करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं वीडियो के रिगार्डिंग आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पर, हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।